Hi guys, welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और pi network को लेके बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। RESERVE BANK ACCEPT करने जा रहा है pi crypto को। हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, इस चीज़ को लेके ऑफिशियल आर्टिकल आ चुका है। pi network के प्रमोशन और एडवर्टाइजमेंट को लेके अपडेट है और केवाईसी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इस चीज़ को लेके pi network के फाउंडर ने क्या बोला है और सबसे बड़ी बात टॉप फाइव रीजंस की pi network को पोस्टपोन क्यों किया गया, pi network का ओपन मैनेज या लॉन्चिंग क्यों नहीं हुआ, क्या रीजंस है, इस चीज़ को लेके भी आर्टिकल आ चुका है। तो दोस्तों वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत एक्साइटेड होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, तभी आपको समझ में आएगा। और कुछ सरप्राइजेस हैं जो वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं रिफ्रेश कर लेता हूं एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों हमारा फर्स्ट अपडेट आ चुका है केवाईसी को लेके और pi network के फाउंडर जो कि निकोलस हैं, उन्होंने एक लेटेस्ट रिस्पॉन्स किया है। यहाँ पे बेसिकली लिखा है, We are prioritizing getting people who have already submitted KYC to get fully review and verify first. तो अभी आप सभी को पता है बहुत सारे लोगों ने केवाईसी के लिए अप्लाई किया है और बहुत सारे लोगों का अभी पेंडिंग में है। तो बोला जा रहा है कि हम इसको फुल्ली रिव्यू कर रहे हैं और आप सभी को वेरीफाई करके दे देंगे। और उसके साथ एक और चीज़ है, if you are no getting a KYC invitation system may be have mark as you user associated in the past with the many fake accounts. तो मतलब अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं आया है तो इसका मतलब ये है कि pi network का एल्गोरिदम को लगता है कि आपका अकाउंट फेक है या वायलेशंस को हर्ट करता है। तो उस सिचुएशन में आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके एक फॉर्म है उसको फिल कर लेना और आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा अगर आप एलिजिबल होते हो तो। और आप सभी को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप सही तरीके से फॉर्म भरोगे तो एक से दो दिन के अंदर हो जाएगा। और जिन लोगों को बहुत सारी दिक्कतें आ रही है उनमें प्रॉब्लम्स ये है कि किसी ने अपना फेसबुक ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर वेरीफाई नहीं कर रखा, तो ये सबसे पहले आप वेरीफाई करें। और जब आप फॉर्म भरें तो प्रॉपर कैपिटल में भरना है। जो डॉक्यूमेंट pi network मांगता है नेशनल आईडी कार्ड, तो Indians as a PAN card को अपलोड कर सकते हैं और फॉरेन कंट्री वाले अपने पासपोर्ट्स को भी दे सकते हैं। उस पर आप अपना नेम पहले प्रॉपर चेक कर लेना और जौन सी कंट्री से आप उसको फिल कर रहे हो तो सेम कंट्री नेम भी आप सभी को वहाँ पे लिखना है। ईमेल आईडी सब कुछ आपको सेम रखना है, देन आपका ईजिली कंफर्म हो जाएगा। कोई दिक्कत हो रही है, पेंडिंग में हो रहा है तो वहाँ पे ये रिव्यू कर रहे हैं, थोड़ा समय लगेगा बट आप सभी को रिसबमिट का बटन देखने को मिल जाएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ और यहाँ पे दोस्तों आप सभी देखो किस तरीके से pi network का हमें प्रमोशन देखने को मिलता है। और यहाँ पे बताया जा रहा है only through continue innovative technology breakthrough building a strong user community and providing a quality user experience can Pi Network achieve its ambitious goal and achieve breakthrough development in the field of digital currency. ये जो डिजिटल करेंसी की फील्ड है, सबसे बेहतरीन pi network काम कर रहा है। अभी एक ऐसी क्रिप्टो करेंसी pi network बन चुका है जो टॉप टेन टॉप फाइव के अंदर हमें देखने को मिलती है। वेब थ्री की हम बात करें, ब्लॉकचेन्स की बात करें, क्रिप्टो करेंसी सर्चेस की हम बात करें, तो उन सभी जगह पे हमें pi network देखने को मिलता है। ट्विटर फॉलोअर्स की बात करें, हर जगह पे, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पे एक जगह पे प्रमोशन नहीं होता, इसके हर एक जगह पे हमें प्रमोशन देखने को मिलता है। और पहली एक ऐसी क्रिप्टो करेंसी है जो फ्री में माइन की जा सकती है और इतने बड़े लेवल पे प्रमोशन किया जाता है। कोई भी सेलिब्रिटी अभी तक इसके साथ नहीं जुड़ा हुआ, फिर भी ये इतना आगे निकल चुका है। और ये अपने वेब थ्री को लेके, अपनी टेक्नोलॉजीज को लेके बहुत अच्छे से काम कर रहा है, जैसा कि आप सभी जानते हो और देखते भी रहते हो। तो अब हम बात करते हैं कि pi network को बेसिकली डिले क्यों किया जा रहा है, इसकी लॉन्चिंग को डिले क्यों किया जा रहा है। Top five reasons Pi Network team postponed open mainnet launch on Pi Network day Pi two day special. 28 जून को बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि एज अ लॉन्चिंग होगी, बट उस दिन लॉन्चिंग नहीं हुई और बहुत सारे लोग इस चीज़ को लेकर डिप्रेस में हैं। बट आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी, आपको रीज़न समझने चाहिए किस वजह से इसको रोका गया है। पहला रीज़न है केवाईसी वेरिफिकेशन चैलेंज। यहाँ पे जैसा कि मैं आप सभी को पहले ही बता चुका हूँ, जो केवाईसी है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि यहाँ पे अगर केवाईसी आपकी कंप्लीट होगी तो आप प्रॉपरली वेरीफाई हो जाओगे। और स्टेटमेंट भी इन्होंने लिखी है, Pi Network requires users to complete KYC verification to prevent fraudulent activities and ensure regulatory compliance. मतलब कि pi network ये नहीं चाहता कि कोई भी फ्रॉड लोग यहाँ पे आ जाएं, या जितने भी स्कैमर्स हैं वो लोग इस चीज़ को एज अ वेरीफाई कर लें। क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है, अभी जिस तरीके से pi network की पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, तो फॉर एग्जांपल 100 लोग अप्लाई कर रहे हैं केवाईसी के लिए, जिसमें से 70 से 80 अकाउंट स्कैमर्स के होते हैं और 20-25 अकाउंट आपके होते हैं जो रियल होते हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें क्या होता है, ज़्यादा जो रेशियो है वो स्कैमर्स का है, तो वो लोग भी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते हैं, आप भी अपने रियल डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते हैं। तो कहीं ना कहीं होता यह है कि अगर उनका अकाउंट वेरीफाई हो जाता है तो आपके में इशू आएगा, क्योंकि अगर आपने एज अ वेरीफाई कराया अपना अकाउंट, उसके अंदर हज़ार पाई के कॉइन्स है और एक स्कैमर ने भी वेरीफाई करा लिया, उसके पास एक हज़ार कॉइन्स नहीं होंगे, उसके पास बहुत हज़ारों कॉइन्स होंगे और उसके साथ उसका एक अकाउंट नहीं होगा, बहुत सारे अकाउंट्स होंगे। तो कहीं ना कहीं जितनी वैल्यू आपको मिलेगी उतनी वैल्यू उसको भी मिलेगी, बट उसके पास तो हज़ारों लाखों में कॉइन्स होंगे टोटली, तो आपसे ज़्यादा उसको वैल्यूएशन ओवरऑल मिल जाएगा। तो इससे होगा क्या कि जो स्कैमर्स होंगे उनका वैल्यूएशन बहुत हाई हो जाएगा और इकोनॉमिक लेवल की बात करें, सप्लाई एंड डिमांड की बात करें तो pi network बिल्कुल डूब जाएगा। क्योंकि यहाँ पे आप खुद सोचो ना, जो रियल पाइनियर्स है उनके पास एक एक्चुअल वैल्यूएशन रहेगा नहीं और जो स्कैमर्स है उनके पास बहुत सारा वैल्यूएशन आ जाएगा। क्योंकि स्कैमर्स जो होते हैं अपना डेटा पोस्ट नहीं करते, वो डेटा चुरा चुरा के कहीं ना कहीं से लेके उसको एज अ सोल्ड करते हैं। इसीलिए बोला जाता है कि जो आपकी डेटा होता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उससे लोग करोड़ों रुपए कमाते हैं। और इंडिया के अंदर आप सभी को पता होगा जब पबजी को बैन किया गया था और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस को बैन किया गया था, चाइनीज़ एप्लीकेशंस को, तो उसके पीछे यही रीज़न था कि यहाँ का जो इंटरनल डेटा होता है उसको लीक किया जाता है। तो इसीलिए केवाईसी कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है। और जो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है building additional utility. Additional utilities के अंदर जैसा कि आप सभी जानते हो pi network बहुत सारी एप्लीकेशंस की बात की जाए या जो अलग अलग फिएट करेंसी पेमेंट्स हो गई, बार्टर सिस्टम हो गया, सर्विसेज हो गया, इन सभी चीज़ों पे काम करता है। ये सारी चीज़ें क्रिएट करती हैं pi network की एक यूटिलिटी जो हमें लॉन्ग टाइम तक सपोर्ट करेगी और लॉन्ग टाइम तक लोगों को एक अच्छा चीज़ें प्रोवाइड करेगी। और जो तीसरी चीज़ है ऑन गोइंग क्यू टू हैक्टन। ये जो क्यू टू हैक्टन के अंदर है बेसिकली यहाँ पे क्रिएटिविटी और डेवलपमेंट की बात की जाती है और यहाँ पे भी एप्लीकेशंस क्रिएट की जाती है। By expanding the mainnet launch participants can leverage this additional time to refine their projects. और यहाँ पे नए नए हमें प्रोजेक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। चौथी चीज़ है यूज़र चेकलिस्ट कंप्लीशन। तो ये क्या है basically before the launch of the open mainnet, open mainnet launch होने से पहले pi network की कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जिनको कंप्लीट करना है, कुछ स्पेसिफिक चेकलिस्ट जो इंश्योर करे smooth transition from testnet to the production network. जैसे ही मतलब लाइव ओपन मेननेट आएगा तो उसके बाद सारी चीज़ें अच्छे से परफॉर्म करनी चाहिए, सारी फैसिलिटीज़ आपको अच्छे से मिलनी चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। इसीलिए सारी चीज़ों को एज अ टेस्टिंग के थ्रू चेक किया जाता है कि जो हम फीचर्स आपको देने वाले हैं फ्यूचर में किस तरीके से वो काम करेंगे। अगर वो सही से काम नहीं करेंगे तो फ़ायदा नहीं है ओपन मेननेट को लाने का, क्योंकि कोई एप्लीकेशन मार्केट के अंदर आती है और वो हैंग हो रही है या वो एप्लीकेशन वर्किंग में नहीं है तो कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि pi network के पास यूज़र बेस बहुत ज़्यादा है और आपको पता होगा कोई भी एप्लीकेशन ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं वो एप्लीकेशन ख़राब हो जाती है। ख़राब होने का मेरा मतलब ये नहीं है कि वो काम करना बंद कर देता है, इसका सिंपल सा एग्जाम्पल ये है कि उसके लिए मेंटेनेंस करना होता है। अगर आप एप्लीकेशन के अंदर हाई मेंटेनेंस करोगे तो एप्लीकेशन बहुत स्मूथली परफॉर्म करती है, क्योंकि किसी भी एप्लीकेशन के अंदर एक लिमिट होती है कि इतने लोग उस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, एक लाख या दो लाख लोग ही उसको यूज़ कर सकते हैं। उससे ज़्यादा जब उसकी लिमिट क्रॉस होगी तो वो एप्लीकेशन काम करना बंद कर देती है, क्योंकि उसमें एक सपोर्ट सिस्टम होता है। और बात की जाए जैसे आप गूगल को देखोगे तो गूगल कभी हैंग नहीं होता, हमेशा आप कभी सर्च करो आपका एकदम स्मूथली चलता है वेबसाइट्स वगैरह। और उसी के जगह आप किसी गवर्नमेंट वेबसाइट की जाते हो, जैसे पीएफ वाली वेबसाइट पर चले जाओ या किसी भी एज अ गवर्नमेंट वेबसाइट पर जाओगे तो वो हमेशा आपको सर्वर डाउन ही देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पैसा नहीं लग रहा, वहाँ पे गवर्नमेंट कितना खर्च करे। और जबकि गूगल क्या है, गूगल आपसे बहुत पैसा ले लेता है। हम जो एडवर्टाइजमेंट देखते हैं, हम जो चीज़ें स्क्रॉल कर रहे होते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा अच्छा रिवेन्यू गूगल ले लेता है और गूगल इसीलिए हमें एक बेस्ट चीज़ प्रोवाइड करता है। और सेम चीज़ pi network के साथ भी है, पाँच करोड़ लोग इसके साथ हैं तो पाँच करोड़ के हिसाब से जो एप्लीकेशन होगी उसके अंदर सारी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, एकदम स्मूथ परफॉर्म करना चाहिए। और इस चीज़ के लिए अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट लगता है, अच्छी खासी रोज़ की यहाँ पे मेंटेनेंस लगती है कि कोई चीज़ हैक तो नहीं हो रही, कोई चीज़ एकदम बेकार तो नहीं चल रही, क्या ग्लिच आ रहा है, सारा कुछ देखना पड़ता है। ओके, और पांचवी चीज़ है ब्लॉकचेन ऑडिट एंड सिक्योरिटी। इसके अंदर वही बात है सिक्योरिटी को लेके, क्योंकि आपका जो डेटा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ को लेके कोई भी सेक्रीफिकेशन नहीं होना चाहिए। जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था किस तरीके से बैंक सपोर्ट करने वाला है। Reserve Bank of New Zealand explore regulatory measures for crypto currencies impact on Pi network users. So basically Reserve Bank New Zealand की हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, वहाँ पे कुछ रेगुलेटरीज की बात की जा रही है जो कि क्रिप्टो करेंसीज को लेके आ रही है और ये जो सीधा इंपैक्ट करने वाला है pi network को, ठीक है। और यहाँ पे बेसिकली लिखा गया है the Reserve Bank of New Zealand has announced its intention to explore regulatory measures for crypto currencies. अभी आप सभी को पता है पहले गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती थी क्रिप्टो करेंसीज को, अब धीरे धीरे करके हर एक गवर्नमेंट क्रिप्टो करेंसीज को सपोर्ट करती है, इंडियन गवर्नमेंट भी करती है और उसके साथ फॉरेन की जितनी भी गवर्नमेंट्स है कर रही हैं। और कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जहां पे अभी गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती, बट धीरे धीरे करके फ्यूचर में वहां पर भी सपोर्ट करेगी, क्योंकि एक सबसे बड़ा जो इकोनॉमिक लेवल पे पैसा जो रेज हो रहा है, जो फंड या जो टैक्सेस हम ले सकते हैं वो इसके थ्रू ले सकते हैं। क्योंकि जिस तरीके से अभी ये टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, आप इंडिया के अंदर ही देखो, पहले लोग करोड़ों रुपए एज अ क्रिप्टो करेंसी से कमाते थे, बट अभी के टाइम में थर्टी परसेंट उनको टी डी एस देना ही पड़ेगा। मान के चलो आपने भी एक लाख रुपए कमाए तो तीस हज़ार रुपये आपको सरकार को देने पड़ेंगे, और इसी के जगह पे आपने एक करोड़ कमाए तो तीस लाख रुपए देने पड़ेंगे। तो कितना बड़ा अमाउंट यहाँ से बन जाता है, वो भी सिंपल एक आदमी से, ठीक है। और बताया जा रहा है the opportunities and risk associated with the new forms of money as such as crypto currency stable coins. जो स्टेबल कॉइन्स होते हैं इसको पकड़ने के लिए, क्योंकि जो शेयर मार्केट होती है वो बहुत सेफ होती है। सेफ का मतलब इसलिए सेफ होती है कि आपका पैसा डूब सकता है और बढ़ भी सकता है, बट उसके अंदर आपकी सेफ्टी ये रहती है कि वो कंपनी भागेगी नहीं, कम से कम वो गवर्नमेंट के अंडर रहती है, ठीक है। ये चीज़ मेजर करने वाली बात है। और जो क्रिप्टो करेंसीज में यहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट का रेगुलेशंस नहीं होता है, तो क्या होता है कि ये भाग भी सकती है आपका पैसा लेके, तो आपको खुद इसकी सिक्योरिटी रखनी पड़ती है। तो इसीलिए अब गवर्नमेंट इस चीज़ के अंडर में आएगी, तो कहीं ना कहीं जो क्रिप्टो करेंसीज नई बना रहे हैं तो वो आप जैसे हम जैसे लोग हैं, तो ये लोग क्या करेंगे, गवर्नमेंट से अप्रूव्ड कराएंगे और वो खुद भी पैसा कमाएंगे, आपको भी इनकम देंगे और उसके साथ गवर्नमेंट भी उसमें से अपना कमीशन जो भी है वो भी लेगी, ठीक है। The Reserve Bank decision to consider regulatory comes amid the rapid growth of cryptocurrency. जिस तरीके से अभी रैपिडली चेंज हो रहा है क्रिप्टो करेंसीज के अंदर, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की बात करें, सिस्टम्स की बात करें, जो प्राइमरी गोल है अब सभी का क्रिप्टो करेंसीज को लेके ही आ चुका है। और यहाँ पे जो कंसर्न करने वाली चीज़ है, जो ध्यान में रखने वाली चीज़ है, वो सिक्योरिटी है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन है, मनी लॉन्ड्रिंग है और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी तो सबको चाहिए कि हाँ मेरा कल का फ्यूचर बहुत सही रहे, और उसके साथ मनी लॉन्ड्रिंग से भी हम बच के रहें, जैसे कि जो भी फ्रॉड वगैरह होता है उन सभी एक्टिविटी से बच के रहें, क्योंकि कोई भी चीज़ जब हाई टेक्नोलॉजी में बढ़ती है तो वहाँ पे अभी के टाइम में आप सभी को पता है सिर्फ ओ से आपका अकाउंट का बैलेंस ज़ीरो किया जाता है और उसके साथ आपको एक लिंक आता है, अगर आप उस लिंक पे भी क्लिक करते हो तो आपका अकाउंट हैक हो जाता है या आपका फ़ोन प्रॉपर हैक हो जाता है, बैंक से पैसे जा सकते हैं। ये होता है, अभी तक इतना चल रहा है। अब आने वाले टाइम के अंदर जिस तरीके से टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो हमें पता नहीं कि हम किस तरीके से और हैक हो सकते हैं, हमारे अकाउंट का पैसा कैसे जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से टेक्नोलॉजी बढ़ेगी तो उसके एक एडवांटेजेस भी होते हैं, एक डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, और इन्हीं दोनों के बीच में आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखने वाली होती है, वो है नॉलेज। अगर आपके पास नॉलेज है, स्किल है, तो आप अच्छा पैसा भी कमा सकते हो और आप सेफली काम भी कर सकते हो और अपने अकाउंट को भी बचा सकते हो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास बहुत पैसा है बट उनको इन्वेस्ट करना नहीं आता, या जिसके पास कम पैसा है वो उसी को इन्वेस्ट करके अच्छा अमाउंट बना लेता है। वो डिपेंड करता है आपकी स्किल्स पे, आपकी नॉलेज पे। और यहाँ पे चार पांच पॉइंट्स की बात की जा रही है। जो पहला पॉइंट है एनहेंस इन्वेस्टर्स प्रोटेक्शन। तो यहाँ पे आपकी प्रोटेक्शंस की बात की जाती है कि आपको कोई भी फ्रॉड्स वगैरह देखने को ना मिले, कोई भी स्कैमर्स ना हो, ठीक है। और जो दूसरी चीज़ है a more security environment, secure environment. तो यहाँ पे आप सभी को सिक्योर एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा, जिसमें कि reduce the risk of hacks, data breaches and crypto cyber threats. जितने भी फालतू की चीज़ें होने वाली है जो गाइडलाइंस को हर्ट करती है, उन सभी से ये आपको बचाएगा। मतलब इस तरीके के सिस्टम आपको देखने को मिलेंगे। तीसरी चीज़ है रेगुलेटरी कंप्लायंस रिक्वायरमेंट। यहाँ पे आप सभी को एज अ ऑब्लिगेशंस की बात की जाती है, verification process, reporting transaction of certain therefore anti money laundering, A M L and K Y C. ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। के वाई सी कंप्लीट होगी आपकी तो आपका प्रॉपर डेटा वहाँ पे रहने वाला है और वही डेटा गवर्नमेंट के पास भी जाएगा कि हाँ ये चीज़ प्रॉपरली लीगल है, जिससे कि कोई भी एज अ फ्यूचर में मिसयूज़ ना हो पाए, कोई भी फालतू की एक्टिविटी ना हो पाए। मार्केट स्टेबिलिटी भी यहाँ से पता चलेगी किस तरीके से मार्केट के अंदर चीज़ें और ट्रेडिंग वगैरह हो रही है, किस तरीके से प्राइस मॉनिटर किया जा रहा है, ठीक है, कोई चीज़ गलत तो नहीं हो रही, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखी जाएगी। पांचवी चीज़ है impact on Pi network functionality. तो ये सारी चीज़ें इम्पैक्ट करेगी pi network को एज अ पॉजिटिव वे में, जो यहाँ पे लिखा गया है। It is a important to note that the Reserve Bank of New Zealand decision to consider regulatory measures in its early stage and the specific details and impact on Pi network users are yet to be determined. तो यहाँ पे pi network के जितने भी यूजर्स हैं उनको भी बेनिफिट मिलेगा। और सबसे बड़ी बात है pi network peer to peer पे काम करता है और डायरेक्टली आपका पैसा आपके बैंक में भी जा सकता है और आपका पैसा आपके जो फिएट करेंसी है उसमें भी कन्वर्ट हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये प्रॉपर ग्लोबल लेवल की बात की जा रही है, तो ये आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव होने वाला है। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही था। I hope आपको पसंद आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।